अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं, उस पाठ का नाम है भाई भाई का प्रेम, पेज नंबर ट्वेंटी नाइन। मनोहर मनोहरपुर नामक एक सुंदर गाँव था। गाँव का नाम क्या था? मनोहरपुर। गाँव की मिट्टी बहुत उपजाऊ थी। उपजाऊ यानी बहुत ही अच्छी, जिस पर फसल बहुत ही अच्छी आती है, ऐसी मिट्टी को कहते हैं उपजाऊ वाली मिट्टी। अतंत गाँव के अधिकांश लोग खेती किया करते थे। तो उस गाँव के ज़्यादातर लोग, अधिकांश यानी ज़्यादातर लोग खेती का ही काम किया करते थे। इसी मनोहरपुर में दो भाई रहते थे। दोनों किसान थे। उनके घर अलग अलग थे, पर दोनों में बड़ा प्रेम था। दोनों भाई हमेशा एक दूसरे की भलाई की बात सोचा करते थे। तो उसी गाँव में दो दो भाई रहा करते थे जो अलग अलग रहा करते थे, पर दोनों में बहुत ही प्रेम था, प्यार था। इसी वर्ष पूरे गाँव में फसल अच्छी हुई थी। फसल अच्छी होना यानी बहुत अच्छी फसल होना यानी जो उन्होंने फसल लगाई थी वो ख़राब नहीं होना, सबकी सब की फसल अच्छी से आना। कटाई हो चुकी थी यानी फसलों से जो अनाज था वो निकाला जा चुका था। खलियान में सबके अनाज के ढेर लगे थे। खलियान यानी जहाँ पर किसान अपने अनाज को रखा करते हैं। एक दिन रात में बड़ा भाई लेटे लेटे सोचने लगा, मेरे दो बच्चे हैं, वे गृहस्थी में, गृहस्थी यानी घर के कामों में मेरी कुछ ना कुछ मदद करते हैं। मेरे छोटे भाई के बाल बच्चे नहीं हैं, उसे सारा काम अकेले ही संभालना पड़ता है, इसलिए मुझे उसकी सहायता करनी चाहिए। यह सोचकर वह उठा और खलियान में गया। तो एक दिन बड़े भाई ने क्या सोचा, मेरे दो बच्चे हैं, वो मेरी मदद करते हैं घर के कामों में, पर मेरे भा, छोटे भाई के तो बच्चे नहीं हैं, सब काम उसे अकेले ही करना पड़ता है। तो उसने सोचा कि मैं उसकी कुछ मदद कर दूं, और यह सोचकर वो अपनी जहाँ पर उसने अनाज अपना रखा था वहाँ पर चला गया, वो खलियान में चला गया। खलियान में अपने अनाज के ढेर से उसने दस गठरी अनाज बांधा। तो उसने अपने जो अनाज रखा था उसमें से दस बोरियां, दस गठरी यानी दस बोरियां अनाज बांध दिया। उनमें से एक गठरी सर पर रखकर छोटे भाई के ढेर की ओर बढ़ा और उस गठरी को वो सर पे रखकर अपने छोटे भाई के घर की ओर चलने लगा। ठीक उसी समय छोटा भाई भी अपने घर में बैठा सोच रहा था, मैं जवान हूँ, जितना चाहे उतना काम कर सकता हूँ, जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ। किसी कारणवश यदि खेती में फ़ायदा नहीं हुआ तो कोई दूसरा काम कर लूँगा। मेरा खर्च कम है, लेकिन मेरे बड़े भैया तो बाल बच्चे वाले हैं, घर गृहस्थी के खर्च अधिक है, इसलिए मुझे उनकी सहायता करनी चाहिए। वह भी उठा और खलियान में गया। उसके बाद छोटे भाई भी अपने घर में बैठकर सोचने लगा कि मैं तो अभी जवान हूँ, मैं तो कोई भी काम कर सकता हूँ, लेकिन मेरे छोटे बड़े भाई के तो बच्चे हैं, उनके घर गृहस्थी बड़ी है, उसमें उन्हें ज़्यादा खर्च होता होगा, पैसा लगता होगा, इसलिए उसने भी सोचा कि मैं उनकी कुछ मदद कर देता हूँ और यह सोचकर ही वो अपने खलियान में चला गया। खलियान में अपने अनाज के ढेर में से उसने भी दस गठरी अनाज बांधा। उनमें से एक गठरी सर पर उठाकर बड़े भाई के ढेर की ओर बढ़ा। तो उसी तरीके से जिस तरीके से ने बड़े भाई ने अपने अनाज की बोरी सर पर रखकर चलने लगा था, उसी तरीके से छोटे भाई ने भी अपने खलियान में से एक एक गठरी उठाकर बड़े भाई के घर की ओर चलने लगा। अंधेरी रात थी, हाथ को हाथ भी दिखाई ना देता था, यानी बहुत अंधेरा था। इसी वातावरण में दोनों भाई धीरे धीरे एक दूसरे के अनाज के ढेर की ओर बढ़ रहे थे। तो इसी तरीके से दोनों जिस दोनों एक दूसरे के अनाज की ढेर की ओर, जहाँ पर उन्होंने अनाज जमा कर रखा है, वहाँ पर एक दूसरे वो बढ़ रहे थे। अचानक वे एक दूसरे से टकरा गए। दोनों चौंक कर एक साथ बोले, कौन है? दोनों भाइयों ने एक दूसरे को देखा। उनके सर पर अनाज की गठरियाँ थी। जब दोनों भाई टकरा गए तो उन्होंने एक दूसरे से क्या पूछा कि कौन है? और दोनों ने एक दूसरे को देखा और दोनों के सर पे अनाज की बोरियाँ थी। दोनों समझ गए। बड़े भाई ने कहा, छोटे, तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं है। खेती का सारा काम तुम अकेले संभालना संभालना पड़ता है। मैंने सोचा कि तुम्हारे पास अनाज अधिक होगा तो अधिक दिन तक घर चलेगा, इसलिए मैं खलियान में खलियान से अनाज तुम्हारे ढेर में डालने जा रहा था। तो बड़े भाई ने छोटे भाई से क्या कहा कि तुम्हें सब काम अकेले ही करना पड़ता है, तो इसीलिए मैं तुम्हारी मदद करने अपने अनाज में से कुछ बोरियाँ तुम्हें देना चाहता हूँ, जिससे तुम्हारा तुम्हारे घर का राशन ज़्यादा दिन तक चले।
भैया, आप बाल बच्चे वाले हैं, आपके खर्च अधिक है, आपको अधिक मात्रा में अनाज की आवश्यकता होती है, इसलिए मैं खलियान से अनाज आपके ढेर में डालने जा रहा था। तो छोटे भाई ने क्या कहा कि आपके बाल बच्चे हैं, आपको ज़्यादा खर्च लगता होगा, आपको ज़्यादा अनाज लगता होगा, इसलिए मैं अपने अनाज के ढेर में से कुछ अनाज की बोरियां आपको देना चाहता हूँ। अपनी बात कहते सुनते दोनों भाइयों की आंखें भर आई, यानी दोनों रोने लगे। दोनों रोते हुए एक दूसरे के गले लग गए। दोनों भाइयों के प्रेम की यह कहानी आज भी लोग भाव विभोर होकर सुनते सुनाते हैं। भाव विभोर होकर यानी बड़े ही अच्छे अंदाज में, अच्छे तरीके से एक दूसरे को ये कहानियाँ लोग सुनाते हैं। इमोशनल होकर एक दूसरे को ये कहानियाँ सुनाते हैं कि किस तरीके से भाइयों में ये प्रेम था, कैसे ये एक दूसरे से अलग रहने के बावजूद भी प्रेम से रहा करते थे। तो बच्चों, आप लोगों को ये पाठ पढ़ना है। इंशाल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।